आज हम बनाएंगे ढावा स्टाइल पालक पनीर की रेसिपी यह बहुत ही टेश्टी बन कर तयार होगी यकीन मानी यह रेसिपी आपको बहुत ही पसंद आएगी हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके रसोई वीद सीमा चैनल पर अगर हमारी वीडियो आप सभी को पसंद आए तो वीडियो को लाइक, सेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा और यह रेसिपी अच्छी बनी है तो कॉमेंट में अच्छी बनी है जरूर लिखेगा पालक पनीर बनाने के लिए मैंने यहां लिया है 500 ग्राम पालक इसे मैंने धो लिया है और धोनी के बाद यहां मैंने करहाई में पानी उबलनी के लिए रगा था जब पानी में एक उबाल आ जाए तो इसमें हम धोये हुए पालो को डाल देंगे अगर जादा है तो इससे दबा दबा कर डालेगा जिसे सारे पालक एकी बार में उबल जाए तो पालो को हमें दो मिनिट के लिए पकाना है दो मिनिट बाद हम इस पालो को निकाल लेंगे और इसे हम ठंडे पानी में डालेंगे ठंडे पानी में डालने से ये होता है कि इसका कलर चेंज नहीं होता है ठंडे पानी में डालने के बाद इसे हम रहने देते हैं जब तक ये ठंडा हो जाएगा तब तक हम यहां कढ़ाए में सरसो का तेल डालेंगे जब तेल गरम हो जाए तो इसमें डालेंगे हम जीरा और जीरा को चटकने देंगे जब जीरा चटक जाए तो इसमें डालेंगे 2-3 हरी मिश को मैंने बीच से कट कर लिया है और साथी में डालेंगे यहाँ पर 8-10 लेसन की कलिया यहां मैंने एक गट लेसन लिया है और इसे हम भून लेंगे एक मिनिट के लिए इसे भूनने से लेसन में अच्छे टेस्ट आएंगे पालत पनीर में और साथी में डालेंगे यहां पर medium size का मैंने यहां एक प्याज लिया है सभी को हम 1-2 मिनिट के लिए भूनेंगे प्याज अल्लहसन को 1-2 मिनिट भूनने के बाद इसमें डालेंगे दो यहाँ पर मैंने मीडियम साइज का टमाटर लिया है उसे भी कट करके हमने डाल दिया है और साथ ही में डालेंगे हम यहाँ पर नमक नमक डालने से टमाटर जल्दी पक जाएंगे और ये जल्दी गल भी जाएंगे तो इसे हम मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद सभी चीजों को और एक से दो मिनिट हम इसे पका लेंगे या फिर टमाटर जब तक गल नहीं जाता तब तक हम इसे पकाना है जब तक इदर टेमाटर प्याज पक रहे हैं, τब तक हम पनीर को छान कर निकाल लिया है और ये थंडा भी हो चुका है अब एक मिक्सी जार लेUNGगे और सारे पालक को हम मिक्सी जार में डाल कर पीस लेंगे इसे हम दो बैचों में पीसेंगे क्योंकि पालक थोड़ा जादा है पालक हमने पीस कर तयार कर लिया है अब जो हम टमाटर और प्याज को फून कर रखा था वो भी अच्छे से पक गए हैं तो अब इसे हम मिक्सी जार में डाल कर पीस लेंगे और यह देखिए हमारे मसाले पीस कर तयार हो गए है तो चलिए अब पनीर को हम क्यूप्स में कट कर लेते हैं यहां मैंने 500 ग्राम पनीर लिया है और इसे हमें क्यूप्स में कट कर लेंगे बरे या छोटे कोई भी साज में आप इसे कट कर सकते हैं जो हमने क्यूब्स में कट करके रखाया उसे हम फ्राई नहीं करेंगे इसे हम बड़े साइज में जो कट करके रखाया उसे हम फ्राई कर लेंगे इस पालक पनीर में बहुत ही अच्छी टेस्ट आएंगे एक फ्राई किया हुआ और एक बीना फ्राई किया हुआ अब दोनों क भी फ्राई कर सकते हैं तो दोनों साइट से हम पनीर को अच्छे से physically कर ली जब फंहर फ्राई हो जाए है तो हम इसे निकाल लेंगे फ्राई किया हूँ पनीर पालक में डालने के बाद इया साउफ बने रहें उसके लिए यह मैंनेora अच्पाई किया हुए बाद पनीर और दो मेने तेज पत्ते डाले हैं जो हमने मसाले पीस कर रखा था डायरेक्ट हम इसे इसी में डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे तो हमने मसाले को भून कर पकाया है तो इसी पकने में टाइम नहीं लगेगी बस एक से दो मिनिट इस मसाले को हम पका लेंगे और जो मिक्सी जार में मसाले लगे हुए हैं उसमें हम पानी डाल कर इसमें डाल देंगे और इसे एक से दो मिनिट के लिए हम पका लेंगे जो पालो को पीस का रखा है तो सारे पेश्ट को हम इसमें डाल देंगे और इसे भी मिक्स कर लेंगे पेश्ट को डालनी के बाद जो मिक्सी जार में पेश्ट बचा हुआ है उसमें हम पानी डालकर उसे भी हम मिक्स करके कराई में डाल देंगे और इस मसाले को हम 5-10 मिनिट के लिए पका लेंगे जिससे पालग भी अच्छे से मिक्स हो जाए मसाले में इसे ढखकर पकाएगा ने तो इसके छीटे आपके हाथों भी पड़ सकते हैं पालो को भी हम 1-2 मिनिट के लिए पका लेंगे उसके बाद इसमें डालेंगे हम सुखे मसाले पालग पनीर तो सभी के घरों में अलग-अलग तरीके से बनता है लेकिन मैंने इस तरह से बनाया है आप भी इस तरह से जरू ट्राई कीज़ेगा अब इसमें डालते हैं हम सुखे मसाले, सुखे मसाले में एक चमच मैंने डाला है धनिया पौडर, एक चमच डाला है मैंने हल्दी का पौडर, यहाँ पर छोटा वाला चमच है तो मैंने दो बार डाला है, इसे हम मिक्स कर लेंगे, मिक्स करने के बाद इसी में डालेंगे हम आधा चमच जीरा पॉर्डर और एक चमच लाल मिर्श का पॉर्डर दोनों को हम मिक्स कर लेंगे और इसे धखकर ही रखेगा देखिए जिसके छीटे कितने पढ़ रहे हैं। इसे मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे टेस्ट के अकोडिंग नमक यहां पर नमक डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसे हम ढखकर पकने देते हैं पांच मिनिट के लिए यहाँ पर 5 मिनिट हो गए हैं तो हमने जो पनीर को कट किया था उसे में हम डाल देंगे पालक में और इसे मिक्स कर लेंगे और जो हमने फ्राइ किया हुआ पनीर को उसे भी हम इसी में डाल देंगे अब यहाँ पर देखिए थोरी ग्रेवी गाड़ी हो गई है तो मैंने इसमें थोरा पानी डाल दिया है जिसे ये ग्रेवी अच्छी सी पतली बनेगी क्योंकि हमने पनीर को डाला है तो उसे 5 मिनिट के लिए हमने पनीर को पकाना है पानी डालने के बाद इसे हम ढखकर 1-2 मिनिट के लिए पकान लेना है क्योंकि हमने पानी यहाँ थोरा सा ही डाला है तो इसमें ज्यादा टाइम नहीं लेगा इसके बाद हम इसमें डाल दें कस्तूरी मेथी और इसे मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद इसे हम एक से दो मिनट और पकाएंगे क्योंकि हमने यहां कस्तूरी मेथी डाला है तो वो भी अच्छे से पकेगे तो टेस्ट बहुत ही अच्छा हैगा अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा धन्य पत्ता और इसे हम मिक्स करें लेंगे तो लीजिए यह हमारे धावा इष्टासरी पालक पनीर बनकर तयार हो गई है अब इसे मैंने ठोड़े से घि में कास्मोरी लाल में डालकर इसे गरम या और इसके ऊपर डाल दिया है क्योंकि ये डाल दिया है और ये देखने में देखे और ये देखे कितने अच्छे बन कर तयार हुई है इसे आप रोटी चावल पराठे के साथ इसे सर्व कर सकते हैं बहुत ही अच्छी बनती है और बहुत ही अच्छे भी लगती है तो फ्रेंट्स अगर हमारी वीडियो पराठे के साथ सर्व किया है